Hello friends, how are you? कैसे हैं आप सब? मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं Manju Siddharth आपको जीवन की सच्ची कहानियाँ सुनाती हूँ। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत अच्छा, और अगर नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, बेल आइकॉन पे भी क्लिक करें जिससे मेरे नए वीडियोस आपको मिलते रहें। चलिए कहानी अब आगे बढ़ाते हैं। आज नए घर में बहुत चहल पहल थी। लिविंग रूम में हवन और पूजा की तैयारी चल रही थी। मेहमानों का आना जाना जारी था। चंदा अपनी खूबसूरत फिरोजी ड्रेस में इधर उधर घूम रही थी। साथ में स्वरा भी थी। दोनों बहुत प्यारी और सुंदर लग रही थी। पंडित जी पहुँच गए थे। दादी फर्श पर नहीं बैठ सकती थी, इसलिए उनके लिए एक कुर्सी रखी गई थी। पूरा घर अगरबत्ती और फूलों की खुशबू से सुगंधित था। करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों को ही बुलाया गया था। पचास से अधिक मेहमान होंगे। माँ और पापा हवन कुंड के पास बैठे थे। पंडित जी जो थे वो मंत्रों का उच्चारण कर रहे थे। हवन में अग्नि प्रज्वलित हो रही थी। माँ पापा हवन कुंड में हवन सामग्री डाल रहे थे। पूरा घर स्वाहा की आवाज से गुंजायमान हो रहा था। हवन पूर्ण होने के बाद सत्यनारायण की कथा प्रारंभ हुई। कथा पंडित जी सुना रहे थे। चरणामृत प्रसाद सब भगवान को चढ़ाया जा रहा था। वातावरण अत्यंत मोहक और पवित्र था। पर आपको मालूम है पूजा जब होती है घर में तो कितना अच्छा सुकून भरा माहौल हो जाता है और बहुत ही अच्छा फील होता है, शांति फील होती है, पवित्रता फील होती है। तो ऐसे ही था यहाँ का माहौल। पूरा घर एक मंदिर सा प्रतीत हो रहा था। चंदा मीरा से बोली, दीदी ये तो एकदम बिहारी जी के मंदिर वाली फीलिंग आ रही है। मीरा मुस्कुराने लगी। सत्यनारायण कथा समाप्त होने पर होने के बाद आरती प्रारंभ हुई। पंडित जी आरती कर रहे थे। मीरा शंख बजा रही थी। शंख बजाने में मीरा माहिर है। घर पर भी जब पूजा होती तो वही शंख बजाती और किसी से कोशिश करने पर भी शंख नहीं बजता। यहाँ तक कि आस पड़ोस में भी जब पूजा होती तो उसे शंख बजाने के लिए बुलाया जाता। चरणामृत प्रसाद का वितरण प्रारंभ हुआ। छोटे छोटे डिस्पोजेबल ग्लासेस में चरणामृत दिया गया और पेपर प्लेट्स में प्रसाद। प्रसाद में पंजीरी, बताशे, पेड़े, कलाकंद, केले और एप्पल थे। सबने बहुत ही श्रद्धा भक्ति से चरणामृत और प्रसाद ग्रहण किया। जब वह क्षण होता है ये जब ये क्षण होता है तो असीम सुख और शांति का अनुभव होता है। जब हमारे घर पूजा होती है, हवन होता है, प्रसाद लगता है तो बहुत अच्छा शांति फील होती है। घर में भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी आ जाती है और ख़ुद भी बहुत ज़्यादा फील होता है अच्छा। पॉजिटिव पॉजिटिविटी घर में रहने से बहुत ही ज़्यादा मतलब प्लेजेंट माहौल रहता है, सब कुछ अच्छा अच्छा और शुभ शुभ होता है। सबने बहुत ही श्रद्धा भक्ति से चरणामृत और प्रसाद ग्रहण किया। यह वह क्षण होता है जब असीम सुख और शांति का अनुभव होता है। प्रभु के चरणों में बैठकर उनका प्रसाद ग्रहण करने में असीम आनंद का अनुभव होता है। डाइनिंग रूम में लंच सर्व हो गया था। स्वादिष्ट और सात्विक भोजन बना था। लंच के बाद मेहमान विदा होने वाले थे। शाम चार बजे तक सब पुराने घर पहुँच गए। सभी थके थे, अपने अपने कमरे में आराम करने चले गए। छह बजे माँ ने चाय नाश्ता बनाकर सबको आवाज़ दी। डाइनिंग हॉल में आज चर्चा का विषय था शिफ्टिंग। पापा कह रहे थे कल आठ बजे से शिफ्टिंग शुरू हो जाएगी। मूवर्स एंड पैकर्स आठ बजे पहुँच जाएँगे। कल सभी फर्नीचर, बेड और किचन शिफ्ट करते हैं। नेक्स्ट डे बाकी सामान शिफ्ट हो जाएगा। मीरा, ज्योति और चंदा से पापा ने अपना अपना सामान पैक करने को कहा, साथ में दादी का सामान भी। सामान काफ़ी था। चाय के बाद सब पैकिंग पर में जुट गए। चंदा बोली, आज मैं अपना टॉय बॉक्स पैक कर लेती हूँ। ज्योति ने हँसते हुए कहा, हाँ हाँ, वो तो सबसे इम्पोर्टेंट है। <laughs> ज्योति और मीरा अपनी बुक शेल्फ पैक करने में जुट गईं। माँ किचन बॉक्सेस में एक्स्ट्रा सामान जो कभी कभी यूज़ होता था पैक करने लगी। पापा अपनी फाइल्स वाली अलमीरा का सामान कार्टन में डालने लगे। दादी बोली, मेरा तो कोई ज़्यादा सामान नहीं है, तुम लोग कल ही पैक कर देना। सुबह आठ बजे ट्रक आ गया। सब लोग चाय नाश्ता करके तैयार थे। फर्नीचर लोड होने लगे। ड्राइवर को मिलाकर चार लोग थे। सबसे पहले ड्राइंग रूम का सामान गाड़ी गाड़ी में रखा गया। Sofa, central table, show cases, carpet, पर्दे सभी। माँ ने आदेश दिया कि ड्राइंग रूम का सामान वहाँ पर ड्राइंग रूम में ही रखना, जिससे इजी होगा सेट करने में। सात बजे ही पुष्पा ने नए घर में जाकर सफाई कर दी थी। हवन कुंड और पूजा का सारा सामान विसर्जित करने के लिए बैग्स में भर दिया था। ट्रक एक राउंड लगाकर वापस आया। अब बेडरूम की अलमारियाँ, dining table, dining chair, crockery, cupboards and और सारे फर्नीचर लोड किए गए। माँ ने लंच आज यही बन यही बनाया था। तीसरे राउंड में एक्स्ट्रा सामान के जो कार्टन थे वह शिफ्ट हुए।
इसके बाद वर्कर्स को लंच ब्रेक दिया गया और घर के सब सदस्य भी लंच करने बैठ गए। आज सब चटाई बिछाकर ज़मीन में ही बैठे थे। दादी अपने बेड पर बैठकर लंच कर रही थी। लंच के बाद आधा घंटा रेस्ट करने के बाद सब फिर पैकिंग में जुट गए। ट्रक वाले भी आ गए थे। शाम की चाय बनाकर किचन को पैक कर दिया गया। डिनर नए घर में ही बनाना था। रात आठ बजे ट्रक को छोड़ना था। तब तक माँ ने किचन और बेडरूम सेट करवा लिया था। सब अपने डेली यूज़ का सामान और कपड़े ले ही आए थे। बाकी जितने सामान, जितना सामान बचा था कल आना था। नए घर में आकर सबको काफ़ी अच्छा लग रहा था। नीचे वाला रूम जिसे बैठक भी कहते हैं कहते थे, वह दादी को मिला, क्योंकि सीढ़ी चढ़ने और उतरने में दादी को परेशानी होती। उसके अंदर वाला रूम माँ ने स्टोर रूम बनाया। बैठक के अंदर एक और रूम था जिसको माँ ने स्टोर रूम बनाया। बीच वाले फ्लोर पर जो बेडरूम था वह पापा मम्मी को मिला और थर्ड फ्लोर वाला बेडरूम बच्चों का हुआ। यह बेडरूम काफ़ी बड़ा था। तीन बेड और तीन अलमीरा और तीन ही स्टडी टेबल आराम से आ गई। सारा सामान उन लोगों का, तीनों बहनों का आराम से आ गया। बच्चे काफ़ी खुश थे। रूम के आगे बहुत बड़ी छत थी। राइट साइड में एक सीढ़ी फोर्थ फ्लोर की छत पर जाती थी। चंदा चहक कर बोली, दीदी, बहुत मज़ा आएगा ना? मीरा बोली हाँ ज़रूर, तुझे उछल कूद करने का मौका खूब मिलेगा। सब बहुत उत्साह के साथ अपना सामान लगाने में व्यस्त हो गए। माँ का किचन सेट हो गया था और वह डिनर बनाने में व्यस्त हो गई। काफ़ी देर हो चुकी थी, दस बज रहा था। मटर पुलाव जिसको यूपी में हम लोग ताहिरी भी कहते हैं, ताहिरी बनाना डिसाइड किया उन्होंने कि जल्दी बन जाएगी, सब थके हुए हैं, खा के सोएँगे। साथ में खीरे का रायता, सलाद और पापड़। डिनर के बाद साढ़े ग्यारह बजते बजते सब सो गए। चंदा दादी के पास ही सोई। दादी से कहानी सुनाने की जिद करने लगी। दादी ने कहा, बहुत थक गई हूँ, कल सुनाऊँगी, आज सो जा तू। परंतु चंदा कहाँ मानने वाली थी। दादी ने जैसे ही कहानी शुरू की, पाँच मिनट के अंदर ही चंदा गहरी नींद में सो गई, क्योंकि बहुत थकी हुई थी। दादी ने मुस्कुराकर उसकी ओर देखा, फिर वो भी सो गई। दोस्तों, आज बस इतना ही। आगे की कहानी अगले हफ्ते में। Okay, bye bye, take care, God bless you all, I love you all.